Good morning student, Saint Angels की ऑनलाइन क्लास में आज हम HINDI VYAKARAN में SAMAS पढ़ेंगे। आज का हमारा विषय है SAMAS. देखिए, SAMAS में सबसे पहले आपके सामने कुछ चित्र दिए हुए हैं। घुड़दौड़, दानवीर, नीलकमल। उपयुक्त उदाहरणों में दो या दो से अधिक शब्द आपस में मिलकर एक नया शब्द बना रहे हैं। कि क्या है? उपयुक्त शब्द मतलब ऊपर दिए गए जो शब्द हैं वो दो या दो से अधिक शब्द आपस में मिलकर एक नया शब्द बना रहे हैं। दो शब्दों के बीच आने वाले कुछ व्याकरणिक शब्द इस प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं। क्या कह रहे हैं वो? दो शब्दों के बीच आने वाले कुछ व्याकरणिक शब्द इस प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं, जैसे घुड़दौड़, जैसे घुड़दौड़ तो घोड़ों की दौड़। तो इसमें क्या है, ये जो है व्याकरणिक, अर्थात कहने का तात्पर्य है कि जब हम SAMAS विग्रह करते हैं तो हमारी विभक्तियां लगती हैं, और जब हम SAMAS का संयोजन करते हैं, शब्दों का संयोजन करते हैं, तब वो विभक्तियों का लोप हो जाता है। जैसे दानवीर, दान में वीर अर्थात दानवीर, नीलकमल, नीला है जो कमल अर्थात नीलकमल। तो देखिए एक बार फिर से दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से नए शब्द बनाने की प्रक्रिया को SAMAS कहते हैं। या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से नए शब्द बनाने की प्रक्रिया को SAMAS कहते हैं। इस विधि से बने, इस विधि से बने शब्दों को समस्त पद कहते हैं। इस विधि से बने शब्दों को समस्त पद कहते हैं। जब समस्त पदों को वापस अलग-अलग किया जाता है, जब वापस अलग-अलग किया जाता है तो उसे SAMAS विग्रह कहते हैं। जैसे अभी हमने आपको बताया कि अलग-अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, SAMAS विग्रह। और जब हम संक्षिप्तकरण करके लिखते हैं या उसको छोटा करके लिखते हैं तो वो कहलाता है SAMAS संयोजन, अर्थात संक्षिप्तीकरण को ही SAMAS कहते हैं। आगे फिर से देखेंगे, जैसे अभी हमने आपको बताया, एक और उदाहरण लीजिए, जैसे गंगा का जल, अर्थात यहाँ पर दो पद हैं। सबसे पहला पद है हमारा गंगा और दूसरा पद है हमारा जल। SAMAS होने पर बनेगा इसका गंगा जल।
यदि गंगा जल का विग्रह करना हो तो पुनः हम लिखेंगे गंगा का जल। समास के लिए कम से कम दो पदों का होना आवश्यक है। देखिए, समझेंगे एक बार फिर से। इस विधि में निर्मित नवीन शब्द समस्त पद कहलाते हैं। नवीन शब्द क्या कहलाते हैं? समस्त पद कहलाते हैं। इन समस्त पदों को पुनः अलग-अलग करना समास विग्रह कहलाता है। समास के लिए दो पदों का होना आवश्यक है। इसका पहला पद होता है पूर्व पद तथा दूसरा पद होता है उत्तर पद। पहले पद को क्या कहते हैं हम? पूर्व पद, और दूसरे पद को कहते हैं उत्तर पद। समस्त पद बनाते समय दोनों पदों के बीच की विभक्तियों का योजक चिन्ह लुप्त हो जाता है। जैसे हमने अभी आपको बताया था, जैसे घोड़ों की दौड़, अर्थात इसमें बीच में विभक्तियां दी गई हैं, तो जब हमने इसका संयोजन किया तब हमारा बना, क्या बना? घुड़ दौड़। तो इस प्रकार समस्त पद बनाते समय दोनों पदों के बीच की विभक्तियां या योजक चिन्ह लुप्त हो जाते हैं। मुख्यतः समास के छह भेद होते हैं। सबसे पहले आता है हमारा अव्ययीभाव समास, उसके बाद आता है हमारा तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास एंड बहुव्रीहि समास, द्विगु समास एंड कर्मधारय समास। सबसे पहले आता है हमारा तत्पुरुष अव्ययीभाव समास। सबसे पहले हमारा कौन सा आता है? अव्ययीभाव समास। देखिए, अव्ययीभाव समास में क्या बताया गया है कि जिस समास में पूर्व पद अव्यय हो, जिस समास में पहला पद अव्यय होता है और समस्त पद क्रिया विशेषण का कार्य करता है। क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। और समस्त पद क्रिया विशेषण का कार्य करता है उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। जैसे इसके लिए कुछ नियम निर्धारित किए गए हैं, उन पर ध्यान देना आवश्यक है। सबसे पहले आता है समस्त पद अव्यय की भांति कार्य करता है। समस्त पद अव्यय की भांति कार्य करता है। इसमें लिंग, वचन, कारक, पुरुष आदि से परिवर्तन नहीं होता। क्या होता है अव्यय? हमने आपको एक बार पहले भी बताए थे, हमने बताया था कि जो अव्यय होते हैं, समस्त पद अव्यय की भांति कार्य करता है। इसमें जो अव्यय शब्द होते हैं लिंग, वचन, कारक, पुरुष आदि से परिवर्तन नहीं होता। ये जैसे होते हैं इनका वाक्य में प्रयोग वैसे ही कर दिया जाता है। अव्ययीभाव समास में पूर्व पद की प्रधानता होती है, अर्थात पहले पद की प्रधानता होती है। इसके साथ विभक्ति चिन्ह नहीं लगता है। इसके साथ जो हमारे विभक्ति चिन्ह होते हैं वो नहीं लगते हैं।
यथा प्रति आ भर यदि पूर्व में हो तो अव्ययभाव समास ही होता है। हमें पहले ही पूर्व पदों को देखकर ही हमें ये पता चल जाता है कि इसमें अव्ययभाव समास होते हैं। जैसे यथाविधि, प्रतिवर्ष, आजीवन आदि। पुनरुक्ति होने पर अव्ययभाव समास ही होता है। जैसे हाथों हाथ, पुनरुक्ति से तात्पर्य है दोबारा वही शब्द आने, उनका पुनरावृत्ति होना, दोबारा वही आना, हाथों हाथ, गली गली आदि। तो हमने क्या जाना कि अव्ययभाव समास में क्या होता है कि अव्यय जैसे होते हैं वाक्य में वैसे ही प्रयोग किए जाते हैं, वह लिंग, वचन, कारक, पुरुष आदि से के द्वारा परिवर्तन नहीं होते हैं। अव्यय समास में पूर्व पद की प्रधानता होती है, इसके साथ विभक्ति चिन्ह नहीं लगता है। और जब इनकी पुनरुक्ति होती है तो जैसे कि हाथों हाथ, गली गली आदि। तो क्या होता है कि इसका पहला पद हमने आपको बताया था प्रधान होता है। इस प्रक्रिया से बना समस्त पद भी अव्यय की भांति कार्य करता है। एक बार फिर से सुने, जिस समास में पहला पद अव्यय हो उसे अव्ययीभाव समास होता है, ये सब जान गए हैं। अब इसका पहला पद प्रधान होता है। इसी प्रक्रिया से बने समस्त पद भी अव्यय की भांति कार्य करते हैं। जैसे एक बार फिर से सुनेंगे, प्रतिदिन, तो प्रति प्लस दिन, यहाँ प्रति हमारा क्या है? अव्यय है। प्रतिदिन समस्त पद भी अव्यय की भांति कार्य करता है। इसके कुछ और उदाहरण भी दिए हुए हैं, देखिए आगे। जैसे प्रतिदिन अभी हमने आपको बताया, तो समास विग्रह किया हमने इसका, तो क्या बना? हर दिन। प्रतिदिन, प्रति का अर्थ है हर और दिन आपका दिवस, तो क्या बना? हर दिन। नेक्स्ट देखिए, प्रतिमास। प्रतिमास, प्रति का अर्थ क्या हुआ? वही हर और मास महीना, तो प्रत्येक मास या हर महीना या हर मास। आजीवन अर्थात जीवन भर, जीवन भर। दिनों दिन, हर दिन, दिनों दिन अर्थात हर दिन। प्रत्येक एक एक, हर एक। यथावसर, अवसर के अनुसार। भरपेट, पेट भरकर। तो ये क्या है हमारे? प्रति, आ, दिन, प्र, यथा, भर। तो ये सारे क्या हैं? हमारे अव्यय शब्द हैं। नेक्स्ट देखिए, यथामति। यथा अर्थात मति के अनुसार। आमरण मरण तक। हाथों हाथ अभी हमने बताया हाथ ही हाथ में। यथाविधि विधि के अनुसार। रातों रात रात ही रात में। बेखटके बिना खटके। यथास्थिति स्थिति के अनुसार। इस प्रकार बहुत सारे उदाहरण हैं आपके अव्यय समास के, जैसे अजन्म, जन्म से लेकर आजीवन, जीवन पर्यंत मतलब जीवन भर। आमरण में सभी हमने आपको बताया मरण तक। गली गली से तात्पर्य है, जैसे हमने अभी आपको बताया ऊपर, गली गली प्रत्येक गली, गांव गांव प्रत्येक गांव, घर घर प्रत्येक घर। निडर मतलब डर से रहित या डर रहित। डर से रहित तो नहीं कहेंगे क्योंकि इसमें हमारा समास बदल जाएगा, इसलिए डर रहित। निसंदेह संदेह रहित, प्रतिदिन दिन दिन। तो इस प्रकार आपके पास बहुत सारे उदाहरण हैं अव्यय समास के, तो उन्हें पढ़ें, समझें और उनका अभ्यास करें।